हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं एक्सरसाइज नंबर 3.3 का क्वेश्चन नंबर 2 का पार्ट नंबर 1। तो देखो, सबसे पहले from the pair of linear equations in following problems and find their solution. यानी कि हमें नीचे जितने भी क्वेश्चन दिए हैं ना, उसमें से हमें लीनियर इक्वेशन निकालने हैं और उसका सॉल्यूशन भी बताना है आपको by the elimination method. Elimination method का यूज करके। तो कोई बात नहीं, कर देंगे। देखो हमारा ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कहता है। देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, दो कंडीशन दी होगी फ्रेंड्स और कोई एक चीज आपको ढूंढनी होगी। देखो दो कंडीशन, यानी पहली वाली ये रही, यहाँ से लेके यहाँ तक पहली वाली कंडीशन, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक दूसरी वाली कंडीशन, और ये हमें ढूंढना है वो। तो देखो पहले तो हम पहली कंडीशन को पढ़ लेते हैं। If we add one to the numerator and subtract one from the denominator, a fraction reduce to one. यानी कि कोई अपना एक फ्रैक्शन है, हम मान लेते हैं, चलो ना, कि भाई x अपॉन वाई अपना फ्रैक्शन है, और क्या बोला है वो करते हैं। देखो add one to the numerator, numerator में हमें वन ऐड करना होगा, ठीक है, और क्या, and subtract one from denominator, यहाँ पे डिनोमिनेटर में से वन सब्सट्रैक्ट कर लेंगे, माइनस वन कर लेंगे, और फ्रैक्शन रिड्यूस टू वन, यानी ये करने के बाद हमारा फ्रैक्शन घट के माइनस वन पे आ जाता है, ऐसा बोल रहा है हमारी condition number one. Clear friends? तो देखो कंडीशन वन में से हमने ये अपना इक्वेशंस निकाला, ऐसे ही हम कंडीशन टू में से हमारा दूसरा इक्वेशन निकालेंगे। देखो क्या है, it becomes one upon two if we only add one to the denominator, यानी कि हमारा कोई एक फ्रैक्शन है ऐसा, ठीक। अब क्या कहा है, it becomes one upon two, वो बनता है क्या, वन अपॉन टू बनता है। कब बनता है, तो देखो if we only add one to the denominator, only one add करेंगे डिनोमिनेटर में, तब जाके उसको उसका आंसर वन बाई टू बनता है। ठीक है बच्चों, तो ये तो ये थी हमारी कंडीशन नंबर टू। तो बस ये हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया और ये टू हो गया आसानी से। तो पहले थोड़ा लिख लेते हैं। देखो सबसे पहले हमें लेट करना पड़ेगा ना, जो हमें ढूंढना है वो, तो हमें जो क्वेश्चन पूछा है ना उसे ही लेट करेंगे, यानी कि व्हाट इज द फ्रैक्शन, यानी फ्रैक्शन को ही लेट करेंगे। हमारा फ्रैक्शन ये, यानी कि ये अपना न्यूमरेटर और ये अपना डिनोमिनेटर, यानी कि let the numerator is x and denominator, denominator is y। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने न्यूमरेटर को x माना, डिनोमिनेटर को y माना, तो अपना फ्रैक्शन क्या बन गया, then our fraction is, is x upon y। ठीक है बच्चों, हमें ये ढूंढना है x अपॉन y। अब देखो हम अपने जो कंडीशंस है ना उसके ऊपर से दो इक्वेशन निकालेंगे। और नो फ्रेंड्स, मुझे पता है हमने दो पहले से ही निकाल दिए, बट यहाँ लिखना पड़ेगा ना according to our conditions. First वाली कंडीशन में से जो इक्वेशन निकाला वो मैं यहाँ लिखता हूँ। क्या था ये देखो, ये वाला x plus one upon y minus one equal to minus one, और दूसरे, दूसरे कंडीशन में से निकाला वो मैं यहाँ लिखता हूँ x upon y plus one equal to one by two. Clear friends, मैंने अपनी कंडीशन के ऊपर से ये दोनों कैसे निकाले, मैं फिर से फास्टली आपको समझा देता हूँ। देखो, add one numerator subtract one from denominator, यानी एक न्यूमरेटर में ऐड करना हो और एक सब्सट्रैक्ट करना हो डिनोमिनेटर में से। The fraction reduce to one, यानी जो हमारा फ्रैक्शन रिड्यूस टू वन यानी हमारा फ्रैक्शन घट के वन बन जाता है, पॉजिटिव में वन, सॉरी फ्रेंड्स। और यहाँ पे if becomes one by two if only add one to the denominator, यानी कि डिनोमिनेटर में ओनली वन ऐड करेंगे तो हमारा फ्रैक्शन हमारा वन बाई टू बन जाएगा। तो देखो अब हमें सिंपली सिंप्लीफाई कर देना है। यहाँ पे x plus one equal to ये वन है, y माइनस वन। अब देखो ये y, ये तो वैसा ही का वैसा ही रहेगा ऐसे। देखो अब ये सब कुछ इस साइड ला देता हूँ तो देखो x माइनस वाई और ये वन उस साइड भेज देता हूँ तो माइनस वन माइनस वन क्या होता है, माइनस टू, यानी कि हमारा फर्स्ट वाला इक्वेशन मिल गया मुझे। सेम एज इट इज मैं सेकंड वाला ढूंढ लेता हूँ, ये टू उस साइड भेज देता हूँ, टू एक्स, ये पूरा वन, ये पूरा वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो टू एक्स ये तो वैसे का वैसा ही रहेगा, y को इस साइड ला दो तो मुझे अपना इक्वेशन नंबर टू मिल गया। अब देखो ये दोनों इक्वेशन है, आपको एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करना होगा। तो क्या करेंगे, कोई एक वेरिएबल का हमें कोफिशिएंट सेम लाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो y का कोफिशिएंट सेम आ रहा है वन वन, तो कुछ करने की ही ज़रूरत नहीं, हमें सिर्फ ऊपर नीचे ऐसे लिख देंगे दो, दोनों के दोनों इक्वेशंस। देखो ऐसे यहाँ पे two x minus y equal to one. अब देखो नीचे वाले इक्वेशंस को मैं साइन चेंज कर दूंगा सभी की, यहाँ पे पॉजिटिव का नेगेटिव कर दिया, यहाँ पे नेगेटिव का पॉजिटिव और पॉजिटिव का नेगेटिव। तो देखो माइनस वाई और प्लस वाई कैंसिल हो गए और x माइनस टू एक्स क्या बचा, यहाँ पे कुछ ऐसा है, देखो x माइनस टू एक्स ऐसा है, यहाँ पे सु आप minus two minus one minus three, यहाँ पे x माइनस टू एक्स यानी माइनस एक्स, यानी हमें x की वैल्यू मिल गई थ्री। देखो x की वैल्यू मुझे मिल गई थ्री, तो अब ये x की वैल्यू मैं अपने इक्वेशन में रख दूंगा, ये इस वाले में इस वाले में, तो मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी। देखो मैं इस वाले में रखूंगा तो three minus y equal to minus two, यानी थ्री ये टू इस साइड आ जाएगा तो पॉजिटिव, यानी y की वैल्यू मुझे मिल गई फाइव। तो डियर फ्रेंड्स इसके साथ हमें जो ढूंढना था वो मिल गया, अपना फ्रैक्शन x जो था वो थ्री, y अपना फाइव। एक छोटी सी लाइन ऐसे लिख देंगे, छोटी सी ऐसे, देखो hence our fraction is x upon y, यानी x की वैल्यू थ्री अपॉन y की वैल्यू फाइव। फिनिश।